हेलो फ्रेंड मेरा नाम रोनक राबत है तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे टोटल सब्सक्राइबर कितने हैं 2861 अभी काफी कम सब्सक्राइबर है हमारे लेकिन मैं अब आपको व्यूज दिखाता हूँ कि कितना जादा हमारे यूटूब चैनल पर व्यूज आया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 57400 व्यूज हमारे यूटूब चैनल पर आया है और आप बोच टाइम भी देख सकते हैं आपको अपना चैनल मोनेटाइज कराने के लिए 4000 घंटे का बोच टाइम चाहिए तो 28 दिनों में मेरे यूटूब चैनल पर कितना बोच टाइम आया है 1100 से भी जादा तो दोस्तो यदि आप भी एक यूटूबर है और ये काम आप डेली कर रहे हैं वीडियो का कॉंटेन अच्छे से अच्छा बना रहे हैं अपने वीडियो को अच्छी तरीके से एडिट कर रहे हैं आप अपने वीडियो के लिए एक अच्छा सा थंबनेल बना रहे हैं और आप डेली वीडियो अपलोड कर रहे हैं फिर भी यदि आपके YouTube चैनल पर व्यूज नहीं आ रहा है, आपका YouTube चैनल ग्रो नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यकीन माने, YouTube पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका आप लोग नहीं जानते हैं, कि बड़े-बड़े YouTuber कैसे अपने YouTube वीडियो को चलाकी से अपलोड करते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपको एकदम अच्छी तरीके से बताएंगे, सब कुछ हम आपको दिखाएंगे कि कैसे थंबनेल, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्सन लिखा जाता है, कैसे वीडियो का SEO किया जाता है, और कैसे वीडियो को अपलोड किया जाता है, तो उम् लिख कर आपको सर्च कर देना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे YouTube अपडेट ही नहीं है तो मुझे क्या करना है यहाँ से पहले अपने YouTube अपडेट कर लेना है अब आप अपने YouTube अप पर ओपन करना YouTube अपन करने के बाद अब आप जिस भी वीडियो को YouTube पर upload करना चाहते हैं आपको उस वीडियो को चूच कर लेना है तो जैसे मैं इस वीडियो को चूच कर लेता हूँ अब यहाँ पर आपको next का option दिखेगा तो तुरन तो आपको next बाले option पर click कर देना है YouTube वीडियो upload करने का सही तरीका तो दोस्तो हमारी वीडियो का main part यहाँ से start होता है अब आप लोग यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं दोस्तो ना ही आप थम्बे नेल, title, description, tag कुछ भी नहीं लगाते और डायरेक्ट इस upload बाले बटन पर आप लोग click कर देते हैं जबकि बड़े-बड़े YouTuber यह गलती कभी भी नहीं करते उन्हें YouTube वीडियो upload करने का सही तरीका मालूम है यदि आप डायरेक्ट इस upload बाले बटन पर click कर देते हैं तो YouTube आपके वीडियो को समझी नहीं पाएगा कि आपने किस content पर वीडियो बनाया है आपकी वीडियो कौन सी audience तक ले जाए इसलिए वीडियो upload करने से पहले ही आपको अपने वीडियो का थम्बनेल, title, description, tag लगा देने हैं सबसे पहले आपको लगाना है अपने YouTube वीडियो का थम्बनेल आपको थम्बनेल पहले से ही बना के रख लेना है दोस्तों और कोसिस कीजिए कि आपका थम्बनेल एकदम unique हो एकदम attractive हो जब आप वीडियो को upload कर देते हैं और YouTube आपके वीडियो का थम्बनेल किसी audience के पास ले जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके थम्बनेल पर click करें इससे आपके थम्बनेल पर high CTR आएगा और यदि आपका वीडियो अच्छा है लोग ज़्यादा देर तक watch कर रहे हैं तो आपके वीडियो के बारेल होने के चांसे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो अच्छी तरीके से समझ लीजे कि YouTube वीडियो का थम्बनेल कैसे लगाते हैं तो थम्बनेल लगाने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर आपको छोटा सा प्लस का आईकोन दिखेगा तो आपको इस पर किलिक कर देना है अब आपको अपना थम्बनेल चूच कर लेना है अब आप अपने थम्बनेल को अच्छी तरीके से सेट कर लीजे और इस डंड वाले option पर किलिक कर दीजे दोस्तों हमने पहला काम कर लिया हमने अपने यूटूब वीडियो का थम्बने लगा लिया अब हमें दूसरा important काम करना है हमें हमारे यूटूब वीडियो का title सही तरीके से लिखना है तो for example के लिए मैंने एक बीडियो बनाई मैंने एक अच्छी वीडियो बनाई जिस वीडियो में मैंने ये बताया कि यूटूब पर channel कैसे बनाते हैं हमें समझ में नहीं आ रहा है कि title में हम क्या लिखे title को एकदम सही तरीके से लिखने के लिए आप लोग क्या कीजेगा आप अपने यूटूब एप पर open कीजेगा और अपनी profile picture पर click कीजेगा यहाँ पर आपको एक option दिखेगा turn on incognito तो आपको यहाँ पर click कर देना है दोस्तो आपको ऐसा इसलिए करना है क्योंकि आपको इससे पता चलेगा कि यूटूब पर लोग क्या सर्च कर रहे है तो आपको क्या करना है सर्च पर click करना है और आप सिर्फ यहाँ पर YouTube लिखिए जैसे मैंने यहाँ पर लिखा YouTube तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि YouTube चैनल कैसे बनाए इसको सबसे जादा लोग सर्च कर रहे है तो इसको आपको अपने वीडियो के टाइटल पर लगा देना है अब आप इंग्लिस में सर्च करके देख लीजे कि सबसे उपर कौन सा कीवर्ड रैंक कर रहा है तो जो पड़ा लिखा है वो how to make जरूर लिखेगा तो हम यहाँ पर how to make लिखते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं how to make YouTube चैनल इस कीवर्ड को भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसे हम अपने YouTube वीडियो के टाइटल पर लगाएंगे तो हमने पहला कीवर्ड हिंदी में लिख दिया YouTube चैनल कैसे बनाए उसके बाद आप इस पेस दे के इस डंडे का यूच कीजिए उसके बाद हमने इस पेस दिया और हमने हमारे इंगलिस में कीवर्ड लिख दिया how to make YouTube चैनल तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह दिखने में कुछ अच्छा नहीं लग रहा है तो हम क्या करते हैं इसे Capital में कर देते हैं मतलब हर बड़ के पहले letter को हमने Capital में कर दिया यहाँ पर आप YouTube का T bak Capital में कर सकते हैं बड़े बड़े YouTuber ऐसा करते हैं ताकि थोड़ा सा professional दिखे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि YouTube कहता है कि आप 100 character तक title लेकिन आपको 60 character से ज़्यादा नहीं लिखना है आप चाहे तो यहाँ पर एक question मारके भी लगा सकते हैं जिससे थोड़ा professional सा दिखेगा YouTube वीडियो का title हमने अच्छी तरीके से लिख दिया अब एक और important काम आपको करना है आपको अपने YouTube वीडियो का description लिखना है description लिखते हमाई आपको कोई भी गलती नहीं करनी है सबसे पहले आपको ये काम तो करना ही है ये काम करना भूल मत जाना आपने title में जो भी लिखा तो आप क्या करना select all करना है select all करने के बाद इसको यहाँ से copy कर लेना और add description में जाना और सबसे उपर सबसे पहले ये बाला keyword आप पेच्टे कर देना अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ मिलते जुलती keyword लिखने है जैसे हमने title में कह लिखा YouTube चैनल कैसे बना है तो मिलते जुलती keyword कैसे हो सकते है YouTube पर चैनल कैसे बना है YouTube में चैनल कैसे बना है नया YouTube चैनल कैसे बना है अपना YouTube चैनल कैसे बना है आ आप पॉस करके इस वीडियो का description अच्छी तरीके से देख सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा help मिलेगी, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक option देखता है visibility, तो यहाँ पर अभी आपको अपने वीडियो को public नहीं कर देना है, अभी आपको अपने वीडियो को unlisted करना है, और यहाँ पर आपको tick कर देना है, ताकि अगर आपके वीडियो में कोई copyright आएगा, तो YouTube आपको पहले ही suggest कर देगा, अब यहाँ पर आप audience का option देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पर click करना है, अब यहाँ पर आप लोग बहुत बड़ी गलती करते हैं, यदि आपका वीडियो बच्चों के लिए, तब तो आपको yes, it's made for kit से कर देना है, यदि आपका वीडियो बच्चों के लिए नहीं है, जैसे ये मेरा वीडियो कोई बच्चा नहीं देखने बाला, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, no, it's not made for kit से, अब यहाँ पर भी मुझे दो option आएंगे, पर add to playlist है, आप अपने वीडियो को एक playlist में add जरूर कर दीजे, यहाँ sort remixing तो आप यहाँ पर allow video and audio remixing पर आपको click कर देना है, आप चाहे तो don't allow remixing भी कर सकते हैं, यहाँ पर आपको comment का option दिखता है, तो यहाँ पर आपको click करना है, comment आप अगर बंद करना चाते हैं, तो disable comment पर click कीजे, comment बैसे चालू रहन दीजे, यहाँ पर allow all comment पर आपको click कर देना है, तो दोस्तो वीडियो upload करने के पहले हमने सारे काम कर लिये, तो अब आपको क्या करना है, इस upload वाले option पर click कर देना है, यूटूब वीडियो upload करने का सही तरीका, दोस्तो जैसे ही आप इस upload व पर आजाईएगा, और उस वीडियो के title पर click कीजेगा, जिसे आपने अभी upload किया है, जो अभी upload हो रहा है, और आप लोग क्या कीजेगा, इस pencil बाले option पर click कर दीजेगा, अब यहाँ पर आपको more option से दिखेंगे, जहां से आप अपने वीडियो की category चूच कर सकते हैं, tag से लगा सकते हैं, मैं अभी आपको सब कुछ दिखाता हूँ, तो इस more option पर आपको click कर देना है, तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग देख लीजे कि tag से कैसे लगाते हैं, जो आपने अपने title में पहला keyword लिखा, उसे याप इसे copy करके यहाँ पेच्टे कर देना, तो अभी य टैग बना नहीं है, यह गलती मत कीजेगा, यूटूब चैनल कैसे बना, यह आपने title में लिखा, टैग में भी आपको सबसे पहले यही keyword लिखना है, और अब आपको क्या करना, इसे tag बनाने के लिए comma लगा देना है, तो यह एक tag बन गया, how to make YouTube चैनल आपने लिखा और comma ल लिखा, how to make YouTube चैनल, तो कुछ लोग ऐसा भी लिख सकते है, how to create YouTube चैनल, अब दोस्तों आपको अपने वीडियो की category चूच करनी है, आप लोग यह गलती हमेशा करते हैं, तो यहाँ पर देकी category का option दिखता है, तो यहाँ पर आप किलिक कीजे, यदि आपका वीडियो comedy का है, तो आप comedy चूच कीजे, gaming का है, तो gaming का चूच कीजे, तब ही YouTube आपके वीडियो को right audience के पास पहुचाएगा, यहाँ मेरा science and technology है, तो मैंने science and technology पर किलिक कर दिया है, अब यहाँ पर क्या लिखा है, so how many viewers से like this video, तो अगर आप चाहते हैं कि आपके वीडियो के like so होए, तो आ कि यह भी आपके काम complete नहीं हुए थे, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको public पर click कर देना है, अब इस back बाले option पर click करना है, और यहाँ से आपको अपनी वीडियो को save कर देना है, तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको अच्छी तरीके से बताया, YouTube वीडियो लाइक करके जरूर जाए, चैनल पर पहली बार आए, तो चैनल को subscribe करके bell icon call पर जरूर प्रेस कीजे,